Guys welcome to Study Skill Success. So guys आज की इस वीडियो में मैं एक मोस्ट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ शेयर करने वाला हूं और ये जो इन्फॉर्मेशन है वो NEET एंड JEE दोनों एस्पिरेंट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाली है, क्योंकि अब की बार NEET एंड JEE एग्ज़ाम्स को लेकर कुछ महत्वपूर्ण चेंज किया गया है NTA द्वारा और इसकी जानकारी NTA ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर एक नोटिस के जरिए स्टूडेंट्स को दी है। चेंज क्या किया है उसके बारे में जानते हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये वीडियो आज की रहने वाली है। सो गाइस बोला गया है JEE aspirants have to sign Covid undertaking to write test as SC refuse to postpone exam. So guys JEE and NEET दोनों के लिए ही है। आप JEE का समझ के ये ना सोचिए कि सिर्फ और सिर्फ JEE के लिए, ये NEET के लिए भी है। अब है क्या इसके बारे में बताता हूँ। सो गाइस न्यू गाइडलाइंस के अनुसार अब की बार आपका जो एडमिट कार्ड होगा वो चार पेजेस में आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा। ध्यान से सुनिएगा, आपका जो एडमिट कार्ड है वो फोर पेजेस में आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा। उसमें आपको एक पेज पर आपका एडमिट कार्ड मिलेगा, उसके बाद दो पेजेस पर आपको उसकी गाइडलाइंस मिलेगी और जो फोर्थ पेज होगा उसमें आपको स्वयं घोषणा पत्र मिलेगा। ठीक है, एक आपको एक मतलब लेटर मिलेगा, उसको आपको अपने आप फिलअप करके उसको आप जब एग्ज़ाम सेंटर में जाएंगे उस समय समय आपको एग्ज़ाम सेंटर पे उसको सबमिट करना होगा। अब इसमें क्या होगा ये देखिए, इसमें क्या होगा, इसमें आपको डिटेल फिल करनी होगी आपकी COVID-19 से रिलेटेड, यानी कि आपके पास आप, आप में आपका फिजिकल जो है वो बिल्कुल फिट है या फिर नहीं, आप मेंटली फिजिकली बिल्कुल फिट है या फिर नहीं, वो फिल करना होगा। उसके साथ साथ बताना होगा कि COVID-19 के अगर आप में सिम्टम्स तो नहीं दिख रहे हैं। सिम्टम्स यानी तो यानी तो बुखार हो गया, सूखी खांसी हो गया, हाल के दिनों में सांस लेने में कठिनाई वगैरह होगी, इसके बारे में पूरा आपको प्रूफ जो है वो देना पड़ेगा और वो जो फॉर्म है वो आपको वहाँ पे जो है वो कलेक्ट करवाना होगा। जब आप एग्ज़ाम देने जाएंगे वहाँ पे आपको देना होगा। देखिए, इस फॉर्म को परीक्षा केंद्र पर जमा कराना होगा क्योंकि यह परीक्षा केंद्र अधिकारी द्वारा सत्यापित किया गया है और उम्मीदवार द्वारा हस्ताक्षरित है। ठीक है, आपको सेल्फ अटेस्टेड करना होगा और ये जो वहाँ पे एक ऑफिसर होंगे उनको आपको फिलअप फिलअप करवाना पड़ेगा। बोला गया है कि NTA ने सोमवार देर शाम अपनी आधिकारिक वेबसाइट पर ये जो गाइडलाइंस है वो अपलोड की है और परीक्षा के लिए उपस्थित होने वाले सभी उम्मीदवारों को अनिवार्य रूप से इन गाइडलाइंस को जो है वो पालन करना होगा। ठीक है, और भी बोला है कि उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वे निर्देश और सलाह पत्र और भावना का पालन करें। जल्द ही NEET उम्मीदवारों के लिए गाइडलाइंस का एक समान सेट भी जारी किए जाने की संभावनाएं हैं। यानी कि ये जो टोटल गाइडलाइंस जो JEE में फॉलो की जाएगी सेम टू सेम आपके NEET के एग्जामिनेशंस में भी फॉलो की जाएगी। उसी साथ बोला है कि NTA ने कहा है कि एडमिट कार्ड इस बार चार पेजेस का होगा और इसमें एक पेज अंडरटेकिंग फार्म का समर्पित होगा। ठीक है, अंडरटेकिंग फॉर्म को एक पेज जो है वो समर्पित होगा और चारों पेजेस आपको साथ में लेके जाने होंगे, किसी भी पेज को आप घर पे नहीं छोड़ सकते। ठीक है गाइस, तो ये एक इम्पोर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए दी गई है। अब एक और इन्फॉर्मेशन दे दूं, स्टूडेंट्स को कन्फ्यूजन होगा कि जिन स्टूडेंट्स में ये कोरोना के सिम्टम्स दिख रहे हैं, यानी कि उनको सांस लेने में कठिनाई हो रही है, खांसी हो रही है, क्या उन स्टूडेंट्स के एग्जाम्स को कैंसिल किया जाएगा? जी नहीं, बिल्कुल नहीं। उन एग्जाम स्टूडेंट्स के एग्जाम को कैंसिल नहीं किया जाएगा। उन स्टूडेंट्स को जो है वो एक अलग रूम में शिफ्ट किया जाएगा, यानी कि बाकी के जो नॉर्मल स्टूडेंट्स हैं उन सभी स्टूडेंट्स के साथ उन स्टूडेंट्स का एग्जाम नहीं देने दिया जाएगा। उन स्टूडेंट्स को एक अलग, एक सेपरेट रूम में जो है वो शिफ्ट किया जाएगा, ताकि उनमें जो लक्षण दिख रहे हैं उनका इफेक्ट अदर जो नॉर्मल स्टूडेंट्स हैं उन पर ना पड़े। ठीक है गाइज, तो ये एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। जल्दी NEET को लेकर भी इस टोटल जो गाइडलाइंस है वो आ जाएगी, तो उसकी इन्फॉर्मेशन भी चैनल पर मैं आप सभी को प्रोवाइड करवा दूंगा। बाकी यार दो मैंने मोटिवेशनल वीडियोस डाली थी, तो काफ़ी मुझे लगता है कि आप आपके लिए हेल्पफुल रहेगी, तो वो वीडियोस भी आप जरूर देख लीजिएगा चैनल पर जाके। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आप सभी को चैनल पर देता रहूँगा। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड लक यार and have a nice day.